स्वागत है अपका मैं आपका दूस दिनिस निम्भावत हम बात करें थे समासास्तर को लेकर समासास्तर के संदर्ब हमने बहुत कुछ पड़ा समाजिक समो को समझा इनकी परिवासाओं को समझा उत्पत्ति के जिदान्दों को देखा अब बात करते हैं परिस्तिति एयों सबसे पहले लिंटन ने परिस्तिती भूमिका की अउधारना इसका जो कंसेप्ट दिया था वह लिंटन ने दिया था लिंटन ने दिया था अब देखीगा परिस्तिती परिस्तिती भूमिका की उधारना को लिग्ण अब लिंटन कहता किया इसमें देखेगा किसी समाज या समाजिक ववस्ता में पर निरदिश्ट समय पर वक्ति को प्राप्त परिस्तित ś changing क्या कहता लिंटन क्या कहता देखेगा किसी समाज या समाजिक ववस्ता में एक निर्दिष्ट समय पर निर्दिष्ट यह दी गई निर्दिष्ट के समय पर वक्ति को प्राप्त पद जो होता वो परिस्तिति कहला था परिस्थिति परिस्थिति अलग है परिस्थिति अलग है इस्टेटस सीच्वेशन अलग है दोनों याद रखे अब डेविस आए डेविस क्या कहते है इसको लेकर डेविस किसी संस्तात्मक व्यवस्ता किसी संस्तात्मक व्यवस्ता में परिस्थिति वक्तिक प्राप्त सामान सामाजिक परिष्टित्यों का जा ले समाज जो है वह सामाजिक परिष्टित्यों का जाल है यह कोण कहता है कि इन्हों ने अब देख्याइगा विवाह को भी परिस्तिति और भूमिकाओं की वेवस्ता माना अब लिंटन ने परिस्तिति को दो बहुत में बाटा दो बहुत बटा थो है किया इसको समझे पहली चीज पुरदध परिष्टिति समाज में वक्ति को सोत्र प्राप्त होने वाले पद पर वक्ति का कोई नहीं होता उइसके लिए पर्यास करता ही प्रदध परश्थिति ओ लिंटन ने जो परियास करता है पतला ऐसी परस्तित के इसा पद जिसके लिए हमें प्रियास करना नहीं होता ये जनम आयव लिंक जनम के साथ मिलता है और जनम तो होता ही है अब जाती पर जाती नातेदारी वगर जो है वो प्रदत में आती उसके बाद देखे अरजित परिस्तिति को समझे आप अरजित परिस्तिति क्या है वक्ति को प्राप्त वेपद जो गुण वो योगिता के आधार पर प्राप्त होते हैं वक्ति के नियंतर्ण में होते हैं तत उपने पे नियंत्रण पर मना होता है ठीक है कि अब आद करें अर्जीत प्रिस्तिति के आधार क्या क्या हम किसकिस बेज़ पर अर्जित प्रिस्ति प्राप्त कर सकते हैं शिक्षा के बेज़ते पर विवा के पर राजनेतिक सत्ता दी यह अर्जित में आता है ठीक है अर्जित जिने हमें अर्जित करना पड़ता जिसके लिए संगस्ट करना पड़ता सिक्सा के लिए पड़ना पड़ेगा वेवसाई के लिए मैनत करनी पड़ेगी विवा राजनेतिक सत्ता के लिए राजनेतिक करनी पड़ेगी संगश्ट करने पड़ेगा और अब सिप्षीति पुंज क्या होता है इसके संजे परिष्टिती क्या होता है एक वक्ती को समाज में प्राप्थ होने वाले सभी कडों का योग पर सिवंट्रिय क्या वकती है उसको समाज में प्राप्त सभी पद उनका योग वक्ति एक है लेकिन समाज में सभी पदों का योग परिस्तिती पूंच क्या लाता जैसे की देखें आप जैसे की देखें एक वक्ति है एक वक्ति है किसी का पुत्र भी है किसी का भाई भी है किसी का पत्ती भी है किसी का पत् इनके क्या है पद है समाज में आप इनका टोटल योग है वो पष्थिति पुंच्न कहलाएगा Rosen बात करते हैं मुख्ये प्रिस्थिति क्या है प्रष्थिति के अमने प्रेस्थिति के सभी पदों का योग थिक है अब बात करें मुख्य परिस्तिति इसमें से की स्टेटस क्या है मुख्य परिस्तिति क्या है उसको देखें ये दिया हिलर ने मुख्य परिस्तिति पर्तिपादित हिलर दुआरा अब हिलर इसमें क्या गयता अपने परिस्तिति मुख्य परिस्तिति में देखेगा वक्ति प्रस्तिती क्रम संक्ला एक वक्ति अपने सामाजिक जीवन में विबिन पदों को उत्रों तर इस टेप प्यस्टेप क्या सकते हैं में धारन करता है अब प्रस्तिति क्रम कहलाता है देखिएगा प्रस्तिति क्रम का बतलब है अपने जीवन में इस्टेव इस्टेव अपने उम्र के according समय के अंत्राल के बाद उधार्न करता है जो पद वो क्या कहलाते है प्रस्तिति क्रम कहलाता है जैसे के फोर एक्जाम्पल हमने लिया पहले क्या होंगे सिसु होंगे फिर बालक बनेगा फिर किसोर बनेगा फिर यह बनेगा यह प्रस्तिति पूंज हो गया यह प्रस्तिति क को तीन भागों में डिवाइड किया और इस तरीके से बता है देखिएगा परस्तिती करम को जुड़ा परस्तिती धूर परस्तिती और परस्तिती समंद्ध यह भी रिस्टेट ने दिया पेर पोला स्टेटास रिलेस्ट चलिए बात करते हैं समाज में कुछ पद जोड़े के पढ़ाव में दूसरा अरठीन होजाता थील्य हुएनठ जुड़ा परस्तिति कहते दिखीगा produced जो परस्तित्य होती वो जुरा की रूप में होती है अब इक के अप्ठीन तनी मतपिता दूकांदार ग्रहक टका अब देखिए जं को इसका पद्टि पादन डेविस ने किया डेविस क्या कहते हैं ऑफिस एक पद्ध है जो किसी भी फिसी ओप्चारिक संक्ठन में वक्ति को अपने गूंड वो योगेतः के आधार पर प्राफ्थ होते हैं इस पद्ध के जो अभीरती होते हैं योगेता वो सेवा सरते भी निश्चेत होती है जैसे सरकारी सिक्सिक बनना है सेकारी डोक्टर हो गया प्रदान मंत्री हो गया आदी मुक्य सचीव जो है यह उपीस के इनके मतलब उपचारिक तोर पर होते हैं इनमे नियम होता है उनके अकोर्डिंग काम करना होता योगेता स्थाप्रगला सब्द इस्ट्रेट कि कौन से सब्द से इस इसको इस्त です बोला जाता है समान हो से मिलकर बना हो जो समू होगा वो क्या क्यलाइगा इस्तरिद क्यलाएगा मतलब Student क्यलाएगा समाज में इन पड़ों प्रतिस्टा होती है समान जुछ समान रूप से जो प्ड होगा है इस पड्रत से जो मिलवा समू होगा इसको締सम कहेंगो इस्ट怎么 mo dia जैसे कि इनमें समाज में इन पदों की समान प्रतिष्टा समान सबहें इसको मान के चलते हैं इसको आप प्रतिष्टा किया थे इस जबने देख लिया एक समान अब इस्टेटा यहन के इस तर देखिए सिख और सभी है में विवक्त तीनों उच्छ वो निम्न करम में विवस्तित हैं जो उच्छ करम में हो गया है फिर सेकंड ग्रेट निम्न करम में होगे अब इन सभी को मिला कर छुड़ेट तीनों को मिला गया सबी को मिला इनको बोला गया कि अब परिस्तितिसं कॉन का रजिरों को देंगे परिस्तिति शंगरश को देखें अब हैं कि शीक संग्र ट में भाग नहीं ले सकता लेकिन बहरती नागरी आगे की नात राज़े निकिरहों में भाग ले सकता इस प्रकारposition प्राप्त दो पद परिस्तिति एक दूसरे के विप्रित हैं इन्हें परिस्तिति संगर्ष करता था है जिद्धी सी बाद है कि हम एक पत्वर बेटे हैं और हमें कि दो भूमी काउं का निर्भा करना जसी कि एग्जामपल हम ने यहां यह ले रहा का इचा शिकसक холод आपने प्रोपेर्शन का इसाब से अब सिकसव को गया वह प्रोपेर्शन को उस्यक्समें को उसका हो गया उसमें वह राज्रीटिय नागरिक होने के नाते वो राजनेती किर्यों में भाग तो ले सकता है ना अब यहीं होता है कि अब बारती नागरिक होने के नाते राजनेती किर्यों में भाग ले या सिक्सिक होने के नाते राजनेती गतिव दिम भाग ना ले इन दोनों के बीच का जो द्वन दिया संगर् दो परिस्तेति के बीच परिस्तिती संगर अब बात करते हैं अगला है इस्टेटर्स रिवार्स अब यह क्या है परिस्तिति विप्राई इसको देखें में परिस्तिती विप्राई भारत में राष्टपती सरोजपत पर है आप इसे समझेगा अच्छे से विप्राई का मतलब कैसे परिस्तिती विप्राई कैसे है भारत में राष्टपती पत जो है वो क्या है सरोजपत है इस अभी करमचारियों के लिए आदेश जारी करता है ठीक है लेकिन कहीं बार सुरक्सा कारणों से वो अधिकारियों के आदेस की पालना भी करता है इस प्रकार एक ही पत से जुड़े अधिकार वो करतवयों में विरोधा अभास पाया जाता है ये प्रस्तिती विप्रा कहलाता है देखे कैसे रास्टपती हो गया राष्टपती सरोज होता है तो वो आदेश जारी करता है ठीक है लेकिन यहीं कभी राष्टपती जी को किसी कारिकर में जाना होता है कहीं टूर करना होता है तब सुरुकसा की द्रस्टी से जो सिकरिटी एजिंसी है उन अधिकारियों का आदेश राष्टपती जी को खुद क उनको मानना पड़ता है अब दो प्रशत्यू के बीच विरोदावस हो गया जो आदेश देने वाला है वह आदेश मानता है तो क्या हो गया विरोधाबास हो गया इसे कहते जो है परस्यति विप्राई चलिए आगे आगे सब दाता है एक भूमिका भूमिका को समझते हैं भूमिका क्या है भूमिका का मतलब रोल भूमिका किसी का नाम नहीं है भूमिका का मतलब रोल भूमिका की अउधारना भी लिंटन ने दी अब भूमिका होता क्या उसको समझे भूमिका की अउधारना भी लिंटन ने पर्तिपादित की और सामने तक किसी पद से जुड़े हुए कारियों को निभाना भूमिका कहला था सावानियत किसी भी पद से जुड़ा हुआ कारे जो हम करते हैं उसको निभाते हैं निभाना पद क्या हो गया परिस्थिति याद रखेगा पद क्या हो गया परिस्थिति और निभाना भूमिका हो गया ठीक है परिस्तिती का वैवारिक या गतिसील पक्स जो होता है भूमी का कहला था हमने बात कर ली बता दिया हमने अब देखी कर परिस्तिती व भूमी का में सम्मंद रिलेशन बिट्वीन इस्टेटस एंड ड्रॉल परिस्तिती व भूमिका में क्या संबंध है इसको देखते हैं परिस्तिती व भूमिका एक ही सीखे के दो पैल हुए तता दोनों आपस में गनी स्टूप से जुड़े कैसे जुड़े हमने बात देख ली पद क्या हो गया परि परिस्तिती क्या होगी सामाजी का उधारना है ताता समाज परतिक पत के साथ कुछ ना कुछ परतिष्टा यानकी प्रस्टीज उसे जोड़ता है जबकि भूमिका जो है वह भूमिका मनोवेगयने का उधारना है जिसके साथ सम्मान जोड़ता है सम्मान जोड़ता है देख कि समाज परतिक पद के साथ भूमी का जोडता है error कि समाज परिस्थित्यों परिस्तियों around लिए अगला सब्द है रोल-खल चाने या पूमिका निर्वण या भूमिका पालन इसे समझे। सामाजिक परिश्थितियों के संदर में किसी पद से जुड़े वे कारियों का निर्वन करना अब देखे कि सामाजिक परिश्थितियां होगी अब उसके संदर में हमें पद दिया गया परिश्थितियों होगी अब उस पद से जुड़ावा कारिया हमें करना है उस पद का जो करना क्या की लाइगा भूमी का निरवण जो हमें पध्या गया उसका और की पालना करना भूमी का की पालना भूमी monopoly एक तरह के से आपको रोल दिया गया उस रोल को प्ले करना के ठीक है रोल प्लाइंग अब बात करें अगला सब्द आता है रोल टेकिंग भूमी का ग्रहन ये मीड ने दी इसकी अउधारना रोल टेकिंग भूमी का ग्रहन इसकी अउधारना मीड ने दी और मीड क्या कहता है किसी विशेष्ट पत से जुड़ेवे कारे को निभाना या सी सेक्ण थो आफसे क्या दो का विशूज के विच्छोह फोग से जुड़े कारे को उसको आपको करना यह उसको सही कया भी आउना विकत अग्वायँ शेट आथा lixaा है ॥ अभिने की भूमिकाawan प्लेइंग ऑफ रोल अभिने की भूमिका आप देखिए किसी फिल्म या नाटक में अभिनेता द्वारा किसी पात्र की भूमिका नेरवन कठ Pack कोई भी फिल्म हो गई नाटक हो गया ड्रामा हो गया एक्ट हो गया उस एक्ट के अंतरकत अभिनेता जो एक्टिंग करते हैं पातर जो होते हैं किसी पातर की भूमिका उनको दे दी जो पात्र दे दिया गया उस पात्र के according आपको अभिने करना है तो क्या कहलाएगी वह अभिने की भूमिका आपको अभिने दिया गया है उस अभिने की आपको क्या करनी है भूमिका करनी है अभिने की भूमिका अब चोटे बच्चों द्वारा मारी जो डोक्टर का क्याल क्य अप भुमी का देखेगा रोल सेट क्या होता है। के एक सिख्षक पतफ होता है धीक है रोल्षेट का मतलब क्या बhumika का पुंज क्या सकते हैं तो चात्रों के साथ बूब्वारय करता है उनके साथ प्रिंसेपल होता है उनके साथ भी समन्द में करता है इनके साथ चातर के साथ भूमिका जो देका फाने साथ उनुए पन्याताय फैросि का सी मुझेश सदोफ मेश्य सबनारा वेश्य आरा रहा है और पिरिन्सिपल के साथ भूमीका वहीं उस स्कूल में छप्रासी के साथ भूमीका और अभी बाव कई उनकी प्ठ़ मोहीट थे तो क्या होगे भूमिका पुंज रोल सेट एक पत्स से जूड़ी हुई सभी grave का होगा योग या संप्रलिव का पूंज केलाता है अब देखबभूमिका मल्टीपल रोल को देखे हैं अब है मल्टीपल रोल एक वक्ति को प्राप्त सभी पदों से जूड़ी हुई सबी भूमिकाओं का योग होता देखेगा एक वक्ति को प्राफ सबी पदों से जूड़ी हुई एक वक्ति को प्राफ ठीक है एक वक्ति को केवल एक है अब उसके पास पद जो भी पद जितने भी पद है उन पदों से जूड़ी हुई भूमिकाओं होती है उन भूमिकाओं क पुंज का योग एक तरके से कहि दे क्या का एक पद से जूड़ी बुमिका उनका योग इसमें लेकिन इसमें क्या बोलाए कि सब्सक्राइब तो एक तरीके से जो सभी भूमी का पूंच यहना उनका योग क्या कहलाएगा अब चलिए अब देखते हैं इसको आपके देखीगा अब जो होता है एक व्रक्ति सब से पहले क्या है टीचर है क्या है अब टीचर है तो वो चातर से भूमिका का निर्वा कर रही है और पुत्री के साथ भी भूमिका का निर्वा कर रही है अब एक पत्नी है वहीं वहीं सक्स वहीं वक्ति अब पत्नी है पत्नी है तो पत्ती के साथ सास के साथ और ससुर के साथ अपने भूमिका का निर्वा कर रही है तो यह क्या कहलाएगा कर रहा है एक वक्ति जजादा रूख दूरी एक सब्सक्री लू करके तर जब थक जाता है या निरस्ता का उन्वो करता तो वो कुछ समय के लिए उस पत से जूड़ी भूमिकाओं से दूर अट जाता है अला कि लाता है एक्जाम्पल के तोर पर देखा जाए राश्पती जी अगर सिम्लाव में गर्मी की जूटियां बिताने चले जाए अब आता अगला सब्ध भूमी का वंचन रोल डिस्पोजिशन कर यह इसको देख्यां बूमी का वंचन जब वक्ती एक परिस्थि को छोड़ कर दूसरे जोइन करता है या ग्रहन करता है तो पहले वाली पत से जूड़ी वही बूमी का का त्याग करता है यह बूमी का का वंचन कहला था तता दूसरे पत से जूड़ी बूमिका का पालन करने से पहले किया होदी बूमिका संक्रमन क्यलाती है दिखेंगा क्या हो था बूमिका वंचन का मतलब एक परिस्तिति आपने छोड़ी अब दूसरी परिस्तिति को ग्रहन कर रहा है अब पहली वाले जो छोड़ी है उसको क्या बोला है उसको पहले के परिस संक्रमन क्या लाया अगला सब दे भूमी का तनाव रोल टेंशन भूमी का तनाव जब कोई वक्ति पहली बार किसी भूमी का निर्वन करें तो मानसिक तनाव का अनुब होता है जिसे भूमी का तनाव कहा जाता है याद रखिए का जैसे कि आप दे भूमी का तनाव पहली बा संहते हैं वह क्या है है पहली बार पढ़ाने जाना अगला सब्सक्रीन पर भूमिका संगर्ष इसको देखें बूमिका संगर्ष क्या है दो पदों से जूड़ी हुई दो बूमिकाओं या एक पद से सबु Gradeisesti में तो मांसिक दोन दोत्पन वी को देखिएगा अगर आपके पास दो पत्से जुड़ी हो रहें दोवी का होगी नशन्य जरुकंत मेड़ाना है तो सब्सक्राइब करें कह सो गया तरह से मस्तिक्समें की सारीके से निम्ठाइब को एक आटो यह जो संगर्स होता है यह जो दोन्त होता यह क्या क्या नाता है तो दोस्तों होप फ़ी वीडियो को पसंद हाया होगा आज के चेप्टर में इतना ही बात करेंगे आगे सामाज़िक परिवर्तन को लेकर social changes को लेकर अगला वीडियो होगा आपसे निवे दन इस चैनल को आफ सबसे पहले subscribe कर रहे हैं और फिर like, comment, share जरूर करें नमस्कार